आज हम बात करने वाले हैं, अगर आपको अपने फ़ोन में कीबोर्ड ओपन करने पर यानी कि टाइपिंग करने के लिए जब आप कीबोर्ड यहाँ पर ओपन करते हैं तो आपका कीबोर्ड आपको शो नहीं होता है और यहाँ पर आपको शो होता है Tap To Speak. तो Tap To Speak Problem को कैसे ठीक करें, आइए जान लेते हैं। तो यहाँ पर इसके लिए आप अपने फ़ोन में फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग्स में आने के बाद नीचे आइए। नीचे आकर आपको मिलेगा एडिशनल सेटिंग्स। एडिशनल सेटिंग्स पर क्लिक करिए। एडिशनल सेटिंग्स पर क्लिक करके यहाँ पर आएगा एक ऑप्शन लैंग्वेजेस एंड इनपुट, इस पर आप क्लिक करिए। इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा पेज यहाँ पर आएगा। उसके बाद आपको मिलेगा एक option manage keyboard. Manage keyboard पर क्लिक करिए। मैनेज कीबोर्ड पर क्लिक करके यहाँ पर आपके सामने आएगा जी बोर्ड, इमोजी कीबोर्ड या फिर आएगा गूगल वॉइस टाइपिंग कीबोर्ड। यहाँ पर और कीबोर्ड आ सकते हैं अगर आपने अपने फ़ोन में किसी कीबोर्ड को डाउनलोड किया होगा। अब इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आपको मिलेगा जी बोर्ड। इसके सामने यहाँ पर ये ऑफ वाले बटन पर क्लिक करिए। क्लिक करके जब ये ऑन हो जाएगा तो नीचे आपको मिलेगा गूगल वॉइस टाइपिंग। तो ये ऑन है यहाँ पर, इस पर आप क्लिक करिए। अब ये बंद हो जाएगा। इसे बंद करने के बाद अब यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, आपकी प्रॉब्लम अब ठीक हो जाएगी। आपका कीबोर्ड यहाँ पर शो होना शुरू हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपनी इस प्रॉब्लम को ठीक करें। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।